So Jai Hind everybody and welcome back to the Government Crackers. So one of the most important video आप सभी के लिए और ये वीडियो होने वाली है 10 प्लस टू BTech entry जो नेवी की है उससे रिलेटेड बहुत सारी क्वेरीज आ रही थी। तो आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आई है इस एंट्री से रिलेटेड कि 10 प्लस टू BTech entry scheme जो 2023 की है इसके लिए कॉल लेटर्स आ चुके हैं और कट ऑफ इसकी रिलीज़ हो चुकी है। सो, बहुत ही जल्द अगर अभी तक आपके पास कॉल लेटर नहीं आया है, अगर आपका सिलेक्शन हुआ है तो एक दो दिन के अंदर आपके पास आपका कॉल लेटर आ जाएगा। अगर किसी को भी कॉल लेटर को लेकर के कोई इशू होता है तो govt crackers के ऐप पर मुझे बता सकता है, मैं उसकी क्वेरीज दूर करने की कोशिश करूंगा। सो, इस वीडियो के स्टार्टिंग में ही मैंने आपको बता दिया है कि ये वीडियो किस चीज़ से रिलेटेड होने वाली है और अब बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं कि उनको कई लोगों को काफ़ी कम टाइम मिला हुआ है तो कैसे वो प्रिपरेशन करेंगे और अगर आपकी एसएसबी आने वाले मार्च अप्रैल में है तो किस तरीके से आपको अपने टाइम को यूटिलाइज करके बेस्ट तरीके से प्रिपरेशन करनी है, सब कुछ मैं इस वीडियो में कवर करने वाला हूं। सो जल्दी से आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि क्या है इस वीडियो में और कैसे आपको प्रिपेयर करना है अपनी नेवी SSB इंटरव्यू के लिए। सो, ये मैं आप सभी के साथ शेयर करना चाहूँगा कि पिछली बार जब नेवी 2021 में सेकेंड एंट्री निकली थी तो हमने बहुत सारे स्टूडेंट्स को ट्रेन किया था और उनके इस तरीके से मैसेज आए थे। तो मैं चाहता हूं कि ये एक मोटिवेशन की तरह काम करे आप सभी के लिए और इस बार जो हमारे स्टूडेंट्स जाएँ वो पिछली बार से भी अच्छा रिजल्ट लेकर के आएँ। सो SSB इंटरव्यू से रिलेटेड बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में एक क्वेश्चन आ रहा है कि SSB इंटरव्यू किस तरीके से होता है और आप लोगों को जो कॉल लेटर आएंगे तो वो जनरली पांच तरीके की जगह पर आप एसएसबी देने जाते हो। एक 12 एसएसबी बैंगलोर में आपका आ सकता है, 33 एसएसबी भोपाल में आ सकता है, या फिर एनएसबी कोयम्बटूर में आपका आ सकता है, या एनएसबी विशाखापट्टनम में या कोलकाता में। सो इन पांच जगहों में से कहीं आपका एक सिलेक्शन सेंटर आपको मिलेगा और किस तरीके से ये पूरा का पूरा प्रोसेस चलेगा, हर जगह चाहे आप पांचों में से कहीं भी जाएं आपका प्रोसेस सारा सेम रहेगा। सो, आगे बढ़ते हैं और जानते हैं और डिटेल में कि क्या होता है एसएसबी में। सो, ये कंप्लीट फाइव डेज का प्रोसेस होता है, हम सभी जानते हैं, जिसमें फर्स्ट डे आपका रिपोर्टिंग होता है। अब रिपोर्टिंग जो होती है वो काफ़ी ज़्यादा हेक्टिक होती है, इसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स लापरवाही करते हैं और इसके वजह से उनको रिजेक्ट होना पड़ता है। कई सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो टेस्ट भी नहीं दे पाते क्योंकि वो अपने डॉक्यूमेंट्स प्रॉपर तरीके से नहीं लेकर के जाते हैं। सो डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट आपको कहाँ मिलेगी कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको लेकर के जाने हैं, अगर कोई एरर है तो उसे कैसे ठीक करना है, ये सब कुछ अभी मैं आगे कवर करूंगा। Then अगर मान लीजिए आपका डॉक्यूमेंट हो जाता है तो आपका फर्स्ट डे ही टेस्ट होगा, जिसको हम OIR और OLQ का टेस्ट बोलते हैं और साथ में PPDT का टेस्ट। सो इसको कैसे प्रिपेयर करना है, क्या आता है, ये सब कुछ भी मैं अभी आगे कवर करूंगा। अभी यहाँ पे मैं जनरल आइडिया दे रहा हूँ कि कंप्लीट फाइव डेज के प्रोसेस में आपको कौन-कौन से टेस्ट देखने को मिलेंगे। Then इसके बाद साइकोलॉजी टेस्ट होता है। अगर आपने फर्स्ट स्टेज कंप्लीट कर लिया then उसके बाद आपका साइकोलॉजी टेस्ट होगा और फाइनली फिर आपका यहाँ पर इंटरव्यू होगा।
इंटरव्यू आपका सेकेंड डे से ही स्टार्ट हो जाता है, तो सेकेंड, थर्ड और फोर्थ किसी भी दिन आपका इंटरव्यू पड़ सकता है। और इसी के साथ साथ आपके जीटीओ टास्क भी चलते रहेंगे जो कि थर्ड और फोर्थ डे के होते हैं। और फाइनली आपको कॉन्फ्रेंस में बिठाया जाएगा जहां पर आपका सिलेक्शन हुआ है कि नहीं वो आपको क्लियर किया जाएगा। सो ये पूरा का पूरा एक बहुत शॉर्ट में मैंने आपको बताने की कोशिश की कि कंप्लीट फाइव डेज में क्या-क्या प्रोसेस होते हैं। अब यहाँ पर मैं स्टेज वाइज आपको समझा देता हूँ। तो सबसे पहले बात करते हैं स्टेज वन की। स्टेज वन में देखिए यहाँ पर आपका इंटेलिजेंस टेस्ट होता है और पीपी एंड डीटी टेस्ट होता है, जिसमें आपको एक पिक्चर दिखाई जाती है और बहुत ही कम टाइम मिलता है, आपको एक स्टोरी लिखनी होती है और ग्रुप डिस्कशन करना होता है। अगर आपने इस स्टेज को क्लियर किया तो आप जाते हो स्टेज टू में, और स्टेज टू में ऑलमोस्ट फाइव टू सिक्स परसेंट बच्चे ही जाते हैं, बाकी सारे स्टेज वन में ही आउट हो जाते हैं। तो कुछ ट्रिक्स होती हैं किस तरीके से आप स्टेज वन को इजीली क्वालिफाई कर सकते हो, इतनी ज़्यादा भीड़ में किस तरीके से आप अपनी स्टोरीज को यूनिक बना सकते हो, ये सारी चीज़ें मैं आगे आपको बताऊंगा। सो साइकोलॉजी टेस्ट मैंने आपको बताया था। साइकोलॉजी टेस्ट में आपका टैट टेस्ट होता है, वैट टेस्ट होता है, सिचुएशन रिएक्शन टेस्ट होता है और सेल्फ डिस्क्रिप्शन का टेस्ट होता है। सो ये सारे के सारे रिटन टेस्ट होते हैं और काफ़ी कम टाइम मिलता है, तो इसके लिए बहुत ही थरो प्रैक्टिस होनी चाहिए। अगर राइट तरीके से आपके पास मटीरियल होगा सो डेफिनेटली आप इसकी टू द पॉइंट प्रैक्टिस कर पाएंगे। और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि किस तरीके से आप इसकी प्रिपरेशन कर सकते हैं ताकि जो आप प्रैक्टिस करें वही एग्जैक्टली आपके SSB interview में भी आए। देन आपका होता है ग्रुप के टास्क, जो कि जीटीओ टास्क होते हैं। उसमें कई सारे तरीके के टास्क हैं, जैसे कि आपका ग्रुप डिस्कशन हो गया, ग्रुप प्लानिंग एक्सरसाइज हो गया, प्रोग्रेसिव ग्रुप टास्क हो गया, ग्रुप ऑब्स्टिकल रेस हो गई, हाफ ग्रुप टास्क हो गया, लेक्चरेट हो गया, इंडिविजुअल ऑब्स्टिकल हो गया, कमांड टास्क हो गया और फाइनल ग्रुप टास्क। तो इस तरीके से अगर देखा जाए तो ऐसे बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट तरीके के टास्क होते हैं और अगर इन सबको आप कंबाइन कर लें तो almost around 19 different types of test आपके कंडक्ट किए जाते हैं, जिसमें से इंटरव्यू जस्ट एक पार्ट होता है। सो इन सभी के लिए आपको कैसे प्रिपेयर करना है, कहां से आपको नोट्स मिलेगा, ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट सवाल पूछे थे। तो उसका सोल्यूशन है कि govt crackers का ऐप आपको डाउनलोड करना होगा। वहां पे हमने आपको एक नेवी SSB interview का एक डेडिकेटेड कोर्स प्रोवाइड किया है, जिसमें आपको मिल रहे हैं 50 प्लस डिटेल्ड वीडियो लेक्चर्स, जो मैंने जितने भी टेस्ट आपको गिनाए इनका वन बाय वन आपको डिटेल में एक्सप्लेनेशन मिलेगा कि कौन सा टेस्ट कौन से दिन होता है, क्या ट्रिक्स होती हैं, क्या टिप्स उसमें अप्लाई करनी चाहिए। ये सब कुछ इन वीडियो लेक्चर्स में डिफेंस एक्सपर्ट्स के थ्रू एग्जैक्ट डिटेल में आपका कवर किया गया है। देन इसमें 15 प्लस बुक का पैकेज है। ये जितने भी टेस्ट मैंने आपको दिखाए इन सबकी एक स्पेसिफिक डिफेंस एक्सपर्ट्स के थ्रू बनाई हुई बुक है, उनको आपको पढ़ना होगा। उसमें बहुत सारे सॉल्व्ड एग्जाम्पल है, पहले आपको उनकी प्रैक्टिस करनी होगी और फिर बहुत सारे अनसॉल्व्ड एग्जाम्पल्स हैं उनको भी आपको प्रैक्टिस करना होगा और फिर आप उसे चेकिंग के लिए भेज सकते हैं और एक्सपर्ट्स आपको बताएंगे कि क्या प्रॉब्लम है आपके आंसर्स में और किस तरीके से आपका सिलेक्शन हो सकता है। देन यहाँ पे स्क्रीनिंग को कैसे क्रैक करना है, क्योंकि सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो यही है, अगर आपने स्क्रीनिंग ही नहीं क्लियर किया तो बाकी टेस्ट आप देंगे कैसे। तो इसके लिए बहुत सारी शॉर्ट ट्रिक्स होती हैं, जैसे पिछली बार भी मैंने स्टूडेंट्स के साथ शेयर की थी तो बहुत अच्छा रिजल्ट आया था। मैं चाहता हूं कि इस बार भी स्टूडेंट्स और अच्छे तरीके से प्रिपेयर करके जाएं और इस बार हमारा रिजल्ट और अच्छा हो। देन साइकोलॉजी की क्या ट्रिक्स होनी चाहिए, साइकोलॉजी क्योंकि पूरा रिटन टेस्ट होता है तो कैसे आप कम टाइम में ज़्यादा कवर कर पाएंगे, ये सब कुछ इसमें सिखाया जाएगा। देन इंटरव्यू की स्ट्रेटजी और टिप्स यहाँ पर मिलेगी कि कैसे आंसर देना है, कैसे आंसर नहीं देना है, जिस तरीके से आप सोच रहे हैं क्या इंटरव्यूअर उस तरीके से सोच रहा है, ये सारी चीज़ें मैं आपको इसमें क्लियर कर दूंगा। देन इंपॉर्टेंट इंटरव्यू के क्वेश्चंस भी इसमें आपको बताए जा रही है, तो पूरा का पूरा पैकेज इसमें आपको इंक्लूडेड मिलेगा। यहाँ पर इंडिविजुअल बुक्स आपको मिलेंगी जो हर टेस्ट के लिए इंडिविजुअल बुक्स है, ऐसा नहीं है कि एक बुक में ही आपको सब कवर कर दिया जाएगा। तो इसीलिए बहुत सारे सॉल्व एग्जाम्पल होंगे। अराउंड 70 टू 80% अगर आपने बुक से अच्छे से पढ़ा है तो 70 टू 80% आपका इसी बुक से आने वाला है, ये तो डैम श्योर है। बाकी 30% को कैसे कवर करना है उसका भी हम यहाँ पर आपको बता देंगे कि किस तरीके से करना है। एक्सटेंसिव प्रैक्टिस सेट्स मिल जाएगा इसमें, इंडिविजुअल पर्सनल गाइडेंस मिलेगी एक्सपर्ट्स के थ्रू। अगर कोई भी आपको क्वेरी आ रही है, कोई डाउट है तो वो आपको एक्सपर्ट्स यहाँ पे क्लियर कर देंगे। और इन डेप्थ एक्सप्लेनेशन मिलेगा पिक्चर्स का कि स्टोरी में कैसे लिखना होता है। इसी तरीके से how you will, uh, be helped by this course, ये सब कुछ भी मैं आपको यहाँ पर अभी क्लियर ही किया। और ये रहा वो पूरा का पूरा बुक सेट, यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो कि हर तरीके की बुक यहाँ पर अवेलेबल है। अगर आपको आपका जो सिलेक्शन सेंटर मिला होगा, चाहे भोपाल मिला हो, विशाखापट्टनम, कोयम्बटूर, इस तरीके के जो बाकी पांचों बोर्ड में से कोई भी आपको बोर्ड मिला हो तो उसकी पूरी डिटेल आपके इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, वो इस बुक से आप कवर कर लेंगे। रिपोर्टिंग में कौन कौन से डॉक्यूमेंट लेकर के जाने, ये सारी इस बुक में कवर है। देन स्क्रीनिंग में जो आपका रिटन टेस्ट होगा उसमें जो भी क्वेश्चन आएंगे वो इस बुक में कवर है। देन आपका स्टोरी राइटिंग, पिक्चर की कैसे स्टोरी लिखनी है, वो सारी की सारी आपकी इस बुक में कवर है। वर्ड एसोसिएशन टेस्ट के लिए अलग बुक है, देन सिचुएशन रिएक्शन की बुक है, और जीटीओ टास्क की बुक यहाँ पर मिल जाएगी। यहाँ पर ग्रुप डिस्कशन की बुक मिल जाएगी, लेक्चरेट के टॉपिक्स मिल जाएंगे, देन ग्रुप प्लानिंग एक्सरसाइज मिल जाएगी, और इंपॉर्टेंट नेवल करंट अफेयर्स यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी क्योंकि इंटरव्यू में डेफिनेटली आपसे पूछा जाएगा। देन इंटरव्यू में पूछे जाने वाले 1000 प्लस क्वेश्चन के आंसर यहाँ पर हैं और 90% आपके क्वेश्चन इसी बुक से आने वाले हैं। ये बाइबल है आपके इंटरव्यू के लिए। अगर आपने इसको अच्छे से प्रैक्टिस कर लिया तो डेफिनेटली आपके जितने भी क्वेश्चन आएंगे इंटरव्यू में ऑलमोस्ट इसी से रहेंगे। बाकी 10% के लिए तो हम आपको ट्रेन कर ही देंगे। देन अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो सिर्फ वहीं पर आपको नहीं छोड़ा जाएगा, आपको मेडिकल की भी पूरी की पूरी फैसिलिटी यहाँ पर प्रोवाइड कराई जाएगी। और ऐसे सारे स्टूडेंट जिनकी इंग्लिश वीक है वो लोग यहाँ पर आपको इंग्लिश की भी बुक प्रोवाइड की जा रही है कि किस तरीके से आप अपनी इंग्लिश अच्छे तरीके से सुधार सकते हैं कम टाइम में। आई होप ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहा होगा। अगर कोई भी क्वेरी आती है, कोई भी क्वेश्चन है आप सभी का, तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं, मैं आपके लिए उससे रिलेटेड भी वीडियो लेकर के आऊँगा। अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स यही पूछ रहे थे कि कैसे प्रिपरेशन करनी है, मुझे लगता है मैंने आपके डाउट्स को क्लियर किया होगा। इस तरीके की और धमाकेदार वीडियो आप सभी के लिए मैं लाता रहूँगा आपकी एंट्री से रिलेटेड। सो टिल नाउ, जय हिंद टू एवरीबॉडी।